हेलो फ्रेंड्स, सादर जय जिनेन्द्र। आज हम आए हैं anjangiri jain temple, सोलहवें तीर्थंकर shantinath bhgwan के दरबार में। जी हाँ, anjangiri jain temple, ये जो प्रतिमा दिखाई दे रही है ये है सोलहवें तीर्थंकर shantinath bhgwan की। ये jain temple नासिक से trambkeshvar से जो रास्ता जाता है उसी के बीच आता है। anjangiri तीर्थ क्षेत्र में मुनि निवास और यात्रियों के लिए बहुत अच्छी सुविधाएं की गई है। नासिक से trambkeshvar की ओर जाते हुए 20 किलोमीटर दूरी पर नासिक से anjangiri तीर्थ क्षेत्र लगता है। shantinath bhgwan की पद्मासन की प्रतिमा और यहीं पे नीचे एक छोटा मंदिर जहां पर पार्श्वनाथ भगवान की प्रतिमा विराजमान है। anjangiri तीर्थ क्षेत्र पर मंदिर का काम काफी अच्छे से चल रहा है। यहाँ की सुंदरता और प्रभु के दर्शन के लिए यहाँ एक बार जरूर आना। और दूसरी ओर यहाँ aadinath bhagwan की प्रतिमा विराजमान है, वहाँ हम चलते हैं। टस से मस नहीं हुई यह प्रतिमा। जी हाँ, यह प्रतिमा जो नजर आ रही है वह है aadinath bhagwan की। anjangiri ग्राम के समीप एक रास्ते पर तीन मंदिर के अवशेष पड़े हुए हैं। उसके पास ही पेड़ के नीचे एक पद्मासन aadinath bhagwan की काले पाषाण की मूर्ति विराजमान है। इस मूर्ति की विशेषता है कि अंग्रेजों के ज़माने में इसे जगह-जगह से हिलाकर दूसरी जगह रखने की बहुत बार कोशिश हुई, पर सारी कोशिश व्यर्थ हुई। यह मूर्ति टस से मस नहीं हुई। कई सालों से यह मूर्ति रास्ते से पाँच फीट पर एक छोटे से चबूतरे पर रखी हुई है, जो आने जाने वाले को आसानी से दिखती है। गांव वाले भी इसे चमत्कारी प्रतिमा मानते हैं और इस पर श्रद्धा रखते हैं। कमेटी द्वारा क्षेत्र पर कार्यरत होने के पश्चात इसे सुरक्षित किया गया और आर्कियोलॉजिकल द्वारा इसे कंपाउंड बनाकर संरक्षित भी किया गया। समिति द्वारा हर पूर्णिमा को इस aadinath bhagwan की मूर्ति का अभिषेक किया जाता है।
सादर जय जिनेन्द्र।